आपका जीवन अत्यधिक विकासशील होगा कब? जब आपका विवाह हो जाएगा तब। सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा। आपका स्पाउस अर्थात जीवन साथी कितना भाग्यशाली है आपके लिए? एक जिज्ञासा होती है, हर व्यक्ति के अंदर ये जिज्ञासा होती है कि हमारे जीवन साथी के आने के बाद क्या हमारा भाग्योदय होगा। इसे कैसे समझे आपकी जन्म कुंडली से? तो आइए चलते हैं हम जन्म कुंडली के उस छोर पे जिस पे आपको पता चलेगा कि आपका जीवन साथी आपके लिए भाग्यशाली है या नहीं है। इसके लिए आपको अभी नवमांश में जाने की जरूरत फिलहाल नहीं है, आपको अपनी कुंडली पे ही रहना है, कुंडली से पता लगाना है। आपकी जन्म कुंडली में आपके भाग्य का स्वामी कौन सा है, पहले यह देखिए। मान लीजिए उदाहरण के लिए आपकी जन्म कुंडली में मेष लग्न है, काल पुरुष की कुंडली मेष लग्न की है फॉर एग्जाम्पल। अब आपके भाग्य का स्वामी कौन हो गया? बृहस्पति हो गया। अब उस बृहस्पति को आप देखिए, यदि वो बृहस्पति यानी नवम भाव का स्वामी ग्रह आपके सप्तम भाव में बैठा हुआ है तो आपका जीवन अत्यधिक विकासशील होगा। कब? जब आपका विवाह हो जाएगा तब। सप्तम भाव में नवम भाव का स्वामी बैठने का अभिप्राय क्या हुआ कि भाग्य भाव का स्वामी स्पाउस वाले हाउस में बैठा है। इसका मतलब जब आपका स्पाउस जागृत होता है, जीवन साथी आता है, तो आपके भाग्य में चार चांद लग जाते हैं। एक प्रयोग ये हो गया। अब दूसरा देखिए, आपकी जन्म कुंडली में सप्तम भाव का स्वामी अगर नवम भाव के स्वामी के साथ कोई योग बनाता हो, युति बनाता हो तो भी आपको विवाह के उपरांत भाग्य उदय होता है। सप्तम भाव आपके व्यापार स्पाउस का है। सप्तम भाव क्या है? जो पार्टनरशिप है वो है। वहाँ का स्वामी और भाग्य भाव का स्वामी जब एक जगह होते हैं तो जीवन साथी के साथ, पार्टनर के साथ मिलते ही आपका भाग्य चमकने लगता है। ये बात हो गई आपका विवाह के बाद भाग्य जागेगा या नहीं। अब आपके जीवन साथी को जानना है कि भाई आपका जीवन साथी भाग्यशाली है या नहीं है। तत्काल आपको यह जिज्ञासा हो जाती है कि अगर हमारा जीवन साथी भाग्यशाली है तो फिर हमारे भाग्य में भी प्लस पॉइंट हो जाएगा। जब माइनस और माइनस दोनों एक जगह ऐसे मिल जाए तो प्लस हो जाता है। अब प्लस यानी कि आपकी कमी आपकी स्त्री आने के बाद पूरी कर देती है। कैसे? आपके सप्तम भाव को देखिए, सप्तम भाव का स्वामी कहाँ बैठा है? आपकी स्त्री भाग्यशाली है तो अब आपके सप्तम भाव से जो नवम भाव होगा वह आपके स्पाउस का लक हाउस होगा। आप सप्तम भाव पे अपने जन्म कुंडली में आइए, देखिए कोई ग्रह बैठा या सप्तम भाव का स्वामी तीसरे घर, आपकी जन्म कुंडली में जो तीसरा घर है वो आपके स्पाउस का जीवन साथी का भाग्य भाव है। यदि आपका सप्तम भाव का स्वामी तीसरे घर में बैठा है तो आपका जीवन साथी अत्यंत भाग्यशाली साबित होगा, क्योंकि सप्तम भाव हो गया स्पाउस का लग्न और सप्तम भाव से नवम भाव हो गया आपका थर्ड हाउस। अब थर्ड हाउस में जो बैठा हुआ ग्रह है, यदि कहीं सप्तम में बैठ गया हो तो आपका जीवन साथी अत्यंत भाग्यशाली है, यानी आपकी विवाह के बाद आपकी किस्मत में आपका जीवन साथी चार चाँद लगा देगा।
तृतीय भाव और सप्तम भाव के स्वामी जब दोनों एक जगह बैठ जाएं तो जीवन साथी अत्यंत भाग्यशाली हो जाता है। यह बात स्त्री और पुरुष दोनों पर लागू होती है। ठीक है, अब इसी चीज को आप और गहराई में जाकर जानना चाहते हैं तो आप नवमांश कुंडली में जाकर के ढूंढ सकते हैं। मान लीजिए आपके सप्तम भाव का स्वामी जन्म कुंडली के अंतर्गत जो सप्तम भाव का स्वामी है वह नवमांश कुंडली में देखने पर पता लगता है कि सप्तम में बैठा है, तो आपका जीवन साथी आपके लिए नवमांश चक्र में सप्तम बैठने के कारण आपको बहुत लाभ देने लगता है। विवाह के बाद आपका विकास शुरू हो जाता है। <clears throat> सप्तम भाव का स्वामी अगर नवमांश में लग्न के अंतर्गत आ जाए तो आपके विवाह के बाद ही आपका भाग्योदय हो जाता है, बशर्ते आपके उस भाव पर किसी अन्य पाप ग्रह की अथवा शत्रु ग्रह की अथवा शत्रु ग्रह की राशि ना हो, यह अत्यंत आवश्यक है जानना। तो ये छोटा सा विषय आपकी कुंडली के अनुसार आपका जीवन साथी भाग्यशाली है या नहीं समझने में आपको बहुत कठिनाई नहीं आएगी अगर आपने पूरी तरह से हमें सुना। हाँ, अगर आपने नहीं सुना तो बात अलग की है। यहां पर हम इस वीडियो के साथ विदा लेते हैं, ये कहकर अगले वीडियो में आपके कमेंट का इंतजार भी है, आपके कमेंट का उत्तर देने का प्रयास वीडियो के माध्यम से ही करेंगे। लेते हैं विदा। नमस्कार, जय श्री कृष्णा।